Hello Friends, नमस्कार, स्वागत है आप सबका आज की इस video में। इस video में हम discuss करेंगे samanya vigyan general science के मोस्ट इंपोर्टेंट 20 क्वेश्चन जो कि कई बार competitive exams me puchhe jate hain. तो चलिए हम शुरू करते हैं और सभी क्वेश्चन को करके देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, तड़ित चालक बनाए जाते हैं। तड़ित चालक तांबे धातु के बनाए जाते हैं, तो ये आपको याद रखना है, तड़ित चालक तांबे के बनाए जाते हैं। फ्रेंड्स, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, साथ ही BELL ICON को प्रेस करके रखिए ताकि सभी gk और general science के वीडियोस आपको मिलते रहें, क्योंकि हमारे चैनल पर general science और general knowledge के वीडियोस लगातार आते रहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, कार्य का मात्रक है। देखिए क्वेश्चन सिंपल है, लेकिन यदि आप इनको एक बार कर लेते हैं तो निश्चित हो जाते हैं ये, क्योंकि ये क्वेश्चन चेंज नहीं होते हैं। तो चलिए इस क्वेश्चन का आंसर हम देखते हैं। कार्य का एसआई मात्रक या मात्रक क्या है? कार्य का मात्रक होता है जूल, तो ये आपको याद रखना है। कार्य का मात्रक क्या है? जूल। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, प्रकाश वर्ष इकाई है। तो प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? ऑप्शन आप पढ़िए, फिर आंसर स्वयं देने का प्रयत्न कीजिए। देखिए इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, प्रकाश वर्ष दूरी का इकाई है, दूरी का मात्रक है। फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, पदार्थ की चौथी अवस्था क्या कही जाती है? देखिए प्लाज्मा, मेंटल, गैस, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है मेंटल, प्लाज्मा। ठीक है, तो प्लाज्मा कही जाती है पदार्थ की चौथी अवस्था। पहली अवस्था होती है ठोस, दूसरी द्रव और तीसरी गैस। ठोस, द्रव, गैस और चौथी होती है प्लाज्मा। ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, सोने का लैटिन नाम क्या है? क्यूप्रम, ऑरम, अर्जेंटम, कैरम। तो देखिए सोने का लैटिन नाम है ऑरम। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पारे का प्रमुख अयस्क है। तो पारे का प्रमुख अयस्क है सिनेबार, तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं, जीन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? क्रिक, वाटसन, वाल्डियर, जोहानसन। तो इसका सही उत्तर है जोहानसन ने। जीन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जोहानसन ने किया। क्वेश्चन नंबर एट है, कोशिका का ऊर्जा गृह है। गोल्जी काय, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, न्यूक्लियोलस। तो इसका सही आंसर है माइटोकॉन्ड्रिया। कोशिका का ऊर्जा गृह माइटोकॉन्ड्रिया कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, वायरस द्वारा फैलने वाला रोग है। पोलियो, पीलिया, हाइड्रोफोबिया, ये सभी। पोलियो, पीलिया, हाइड्रोफोबिया, ये सभी रोग वायरस द्वारा फैलते हैं। इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन है, जिसमें पूछा गया है रेबीज के टीके की खोज किसने की? तो ये क्वेश्चन है, इसको पढ़िए, इसके आंसर देखिए। देखिए रेबीज के टीके की खोज की थी लुई पाश्चर ने।
ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number B. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन हो गया है, इलेवन देखते हैं। हैंसेन रोग किस रोग का अन्य नाम है? तो इसका सही आंसर है कुष्ठ। ठीक है, कुष्ठ रोग का अन्य नाम है हैंसेन, तो इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पृथ्वी दिवस बाईस अप्रैल के दिन मनाया जाता है, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा option number A. Next question है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जेरेंटोलॉजी निम्न में से किसके अध्ययन से संबंधित है? जेरेंटोलॉजी वृद्धों के अध्ययन से संबंधित है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो पारिस्थितिक तंत्र है, इकोसिस्टम का प्रयोग सर्वप्रथम एम जी टेंसले ने किया था, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, क्लोरोफिल में कौन सी धातु पाई जाती है? तो क्लोरोफिल में पाई जाती है मैग्नीशियम धातु, तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सीएनजी में कार्बन का कौन सा यौगिक सर्वाधिक मात्रा में रहता है? तो इस क्वेश्चन का फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, सीएनजी में मीथेन सबसे ज़्यादा रहती है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं, लोहे के ऊपर जिंक की परत चढ़ाने की क्रिया क्या कहलाती है कहलाती है या क्रिया को क्या कहते हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लोहे पर जस्ते की परत चढ़ाने की प्रक्रिया को गैल्वेनीकरण या गैल्वेनाइजेशन कहते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, वायु में ध्वनि की चाल है। वायु में ध्वनि की चाल है 332 मीटर पर सेकेंड, मीटर प्रति सेकेंड, तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, आकाश का रंग नीला किस कारण दिखाई देता है? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। ठीक है, तो प्रकीर्णन के कारण आकाश का रंग नीला दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी और जो कि लास्ट क्वेश्चन है, विटामिन ए का रासायनिक नाम है। तो विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेटिनॉल। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछे जाते हैं। साथ में आपको ये भी याद रखना है कि थायमिन विटामिन बी वन का रासायनिक नाम है और एस्कॉर्बिक एसिड विटामिन सी का नाम है, रासायनिक नाम है, और कैल्सीफेरॉल विटामिन डी का रासायनिक नाम है। इस प्रकार से सभी आप याद रखिए। इसी प्रकार के वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके रखना ताकि सभी वीडियोस आपको मिल सकें। अन्य विषयों के जीके के क्वेश्चन देखने के लिए आप चैनल प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं। Thanks for watching.